गूगल कमपनी में करमचारियों की बीच चल रहे हैं विवाद को देखते हुए गूगल के मुख कार्रेकारी अधिकारी यानि CEO सुन्दर पिजाई ने कमपनी में महिला फुरुष के बीच बेदभाव के मुद्दे पर एक बैठक बुलाई गई साथ ही आंतरिक टाउन हॉल बैठक को रद्द कर दिया गया है बतादे की करमचारी के प्रवंधक से सवाल किया गया कि कमपनी की आंतरिक मैसेजिंग सीवा से ऑनलाइन लीख हो गए पिचाई ने करमचारियों को भेजे इमेल में कहा कि गूगल के कई करमचारी अपनी सुरक्षा को ले कर चिंतित हैं और उन्हें आशंका है कि टाउन हॉल में बोलने पर उन्हें बाहर किया जा सकता है टाउन हॉल शुरू होने से एक घंटे पहले भेजे इमेल में पिचाई ने कहा कि कमपनी कई और मंच बनाने का प्रयास कर रही है जहां कर्मचारी बीना किसे जिजग में अपनी बात रख सकेंगे SPN 9 Newsroom की रेपोर्ट